इंटरनेट पर मैंने mob psycho 100 के लीड कैरेक्टर mob को देखा था, लेकिन उसे देखकर मुझे लगा कि किसी ने वन पंच मैन के लीड साइतामा का पैरोडी बनाया है। लेकिन जब मुझे पता चला कि mob psycho 100 नामक एक एनिमे है जिसे वन पंच मैन के राइटर ने ही बनाया है, तब मैंने इसे देखने का डिसीजन बना लिया और Mob Psycho 100 was really worth it. सबसे पहले एक बात को क्लियर कर दूं कि वन पंच मैन का नाम सुनकर कई लोगों को लग सकता है कि mob psycho 100 भी एक एक्शन पैक्ड एनिमे है। मैंने भी इसे इसी एक्सपेक्टेशन के साथ शुरू किया था, लेकिन अच्छे खासे एक्शन के साथ इस एनिमे में अच्छा खासा इमोशन, स्टोरी और कैरेक्टर डेवलपमेंट भी मौजूद है। mob psycho 100 के बेसिक स्टोरी लाइन की बात करें तो ये कहानी है mob की, जिसके पास साइकिक पावर्स हैं, लेकिन बचपन में एक बुरे हादसे के बाद mob ने अपने इमोशंस को सप्रेस करना शुरू कर दिया ताकि वो इमोशनल होकर इन पावर्स से किसी दूसरे हादसे को अंजाम ना दे। और शायद जहां तक मैंने स्टोरी को समझा, mob इसी वजह से दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्ग साइकिक बन गया है। लेकिन mob अपने इमोशंस को एक लिमिट तक ही रेस्ट्रिक्ट कर सकता है। अगर वो लिमिट क्रॉस हो गई तो mob को रोकना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। लेकिन दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्ग साइकिक होने के बावजूद भी वो एक अंडर कॉन्फिडेंट स्कूल किड है और वो अपने स्पेशल समवन का अटेंशन पाने के लिए डेस्परेट है। एनिमे का मेन प्लॉट तो यही है, जहां पर mob reigen नामक एक फ्रॉड साइकिक को अपना मेंटर मानता है और नए नए विलन्स के साथ उसकी लड़ाई होती है। लेकिन इस फाइट से ज्यादा हमें mob को एज अ कैरेक्टर डेवलप होते हुए दिखाया जाता है। वन पंच मैन में जहां Saitama as a character well developed है और उसे अपने पर्सनैलिटी पर काम करने की कोई जरूरत नहीं है, साइतामा mob की तरह इमोशनली वल्नरेबल नहीं है, जिसकी वजह से दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्ग साइकिक होने के बावजूद भी mob दूसरों से सीखता है और खुद में स्कोप ऑफ इम्प्रूवमेंट देखता है। इसके अलावा पूरे एनिमे में कई बेहतरीन कैरेक्टर्स और उनके आर्क्स हैं। मुझे पर्सनली फर्स्ट सीजन में mob के भाई का कैरेक्टर आर्क काफी पसंद आया। इसके अलावा reigen, dimple और हानाजावा जैसे कैरेक्टर्स और उनकी स्टोरी भी मुझे काफी पसंद आई। mob psycho 100 के एनिमेशन स्टाइल की बात करें तो फर्स्ट ग्लिम्प्स में ये उतना अपीलिंग नहीं लगता, लेकिन जब बात साइकिक्स, उनके साइकिक पावर्स और फाइट्स की आती है तभी एनिमेशन काफी बढ़िया वर्क करता है। इसके अलावा इस एनिमे में ह्यूमर भी काफी बढ़िया है और reigen जैसा कैरेक्टर और उसके स्पेशल मूव्स आपके चेहरे पर एक स्माइल लाने का काम तो जरूर करेंगे। अब हो सकता है कि मैं इस एनिमे की सिर्फ तारीफ ही कर रहा हूँ, लेकिन अगर आप इस बात को सोचोगे तो सिर्फ 37 एपिसोड्स के एनिमे में आप छोटे मोटे फ्लॉज को आसानी से इग्नोर कर सकते हो। हालांकि ये डेथ नोट जितना एंगेजिंग तो नहीं है, लेकिन mob की जर्नी को फॉलो करना काफी वर्थ it है। फाइनल सीजन में जो एलियंस पर बेस्ड एक आर्क था वो मुझे उतना खास नहीं लगा। वैसे तो इस आर्क को mob और उसके दोस्तों के रिलेशनशिप को दिखाने के लिए यूज किया गया है, लेकिन वो एलियंस मुझे कुछ कन्विंसिंग नहीं लगे। लेकिन इसके बाद का जो फाइनल आर्क है वो काफी अनएक्सपेक्टेड लेकिन एक बहुत ही प्रॉपर क्लोजर देने का काम करता है और यही आर्क इस एनिमे को वर्थ it भी बनाता है। फाइनल मोमेंट्स में जब mob पहले रोता है और फिर जब हंसता है। एनिमे का जो इंट्रो म्यूजिक है वो भी काफी बेहतरीन। If everyone is not special you can be what you want to be.
ओवरऑल mob psycho 100 एक नॉर्मल एनिमे व्यूअर के लिए एक काफी बढ़िया चॉइस है। क्या आपने mob psycho 100 इस एनिमे को देखा है? मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। और अगर आप वन पंच मैन के बारे में मेरा ओपिनियन जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखिए।